राधे राधे। राधे राधे कॉपीराइट नहीं
हाँ भाई दोस्तों, राधे राधे, सबको प्रणाम, सबको नमस्ते, सबको गुड इवनिंग, सबको प्रणाम, सबको राम राम, सबको जय माता दी, है ना। और पहले धरती वाला प्रणाम, जो जो जिस जिस धरती से पधारे हैं उन सबको मेरा प्रणाम, क्योंकि बीच बीच में आएंगे सर इस धरती से प्रणाम, इस धरती से प्रणाम, तो सभी की धरतियों से अभी से प्रणाम। बहुत अच्छा। आज जो है आपकी साइकोलॉजी की जो क्लास रहेगी दोस्तों वो रहेगी 10वीं क्लास। इसके अंतर्गत अपन क्या पढ़ रहे थे दोस्तों, साइकोलॉजी के अंतर्गत अपन टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज पढ़ रहे थे, एक एक सिद्धांत को लेकर के आ रहे थे। अधिगम वाला टॉपिक चल रहा था, कल से अपन ने दो दो सिद्धांत को इंक्लूड करना शुरू कर दिया ताकि धीरे धीरे हो जाए। मतलब अपन ने किस किस के प्रश्न कर लिए, पावलोव को पढ़ लिया, स्किनर को पढ़ लिया, थोरंडाई को पढ़ लिया, उसके बाद में अपन ने थोरंडाई के बाद में कल एडविन गुथरी को पढ़ लिया, एडविन गुथरी के साथ में अपन ने वाइगोत्स्की को जो है उसको अपन ने अलग से पढ़ लिया, है ना। तो ऐसे कई मनोवैज्ञानिक, अल्बर्ट बंडूरा को पढ़ लिया, छह सात मनोवैज्ञानिकों के प्रश्नों के अपन कर लिए थे, छह सात थ्योरी अपन ने पढ़ ली थी। आज की क्लास में एक दो थ्योरी आपको और पढ़ाएंगे, दो तीन दिन ये थ्योरी की क्लासें और चलेगी। आज शनिवार है, कल अपनी क्लास होगी नहीं, रविवार को क्लास होती नहीं है, मंगलवार बुधवार तक या गुरुवार तक आपके अधिगम के सिद्धांत सिद्धांत की प्रश्नोत्तरी समाप्त हो जाएगी। और मुझे जितनी आशा है, मुझे विश्वास है कि आप लोगों को वास्तविकता में साइकोलॉजी के बेसिक कंसेप्ट अब समझ में आ रहे होंगे कि क्या होती है और क्या नहीं होती है। तो फैक्ट इतने मायने नहीं रखते दोस्तों जितना मायने साइकोलॉजी में कंसेप्ट रखता है। और हम जो जोर दे रहे हैं दोस्तों वो भी किसके ऊपर जोर दे रहे हैं, कंसेप्ट के ऊपर जोर दे रहे हैं, किसी भी प्रकार का अपन अन्य किसी चीज के ऊपर महत्वपूर्ण मान नहीं रहे दोस्तों। चलिएगा, आज की क्लास को भी अपन ज्यादा समय देंगे नहीं और सीधा सीधा टॉपिक के ऊपर चलते हैं। पहला प्रश्न है आपकी क्लास का, कोहलर यह सिद्ध करना चाहता कि सीखना, किसकी बात की है दोस्तों, कोहलर। जब कभी भी कोहलर का नाम आता है अपने दिमाग में एक ही थ्योरी आती है जिसका नाम है दोस्तों इनसाइड लर्निंग थ्योरी, या जिसको अपन कहते हैं अंतःदृष्टि का सिद्धांत। भाई कौन सा सिद्धांत कहते हैं, अंतःदृष्टि का सिद्धांत। इनसाइड लर्निंग थ्योरी जो दी थी गेस्टाल्टवाद नामक पुस्तक के अंदर दी थी, और थ्योरी का नाम क्या था दोस्तों, अंतःदृष्टि का सिद्धांत, जिसमें उसने एक चिंपैंजी के ऊपर, वन मानव सुल्तान के ऊपर जो है प्रयोग किया था, आप सब लोगों को पता है। वो सीखने के बारे में क्या बताना चाह रहा था, वो ये कहना चाह रहा था कि सीखना स्वायत्त एक यादृच्छिक क्रिया है, यह संज्ञानात्मक कार्य है, एक ऐसी स्थिति है जिसमें व्यक्ति पशु से श्रेष्ठ है या परिस्थिति के विभिन्न अंगों का प्रत्यक्षीकरण है। दोस्तों यहां पे सिंपल तरीके से ध्यान रखिएगा, आपको बहुत बेसिक तरीके से यदि मैं बात करूं तो आपको पता है कि कोहलर जो है दोस्तों गेस्टाल्टवाद से जुड़ा हुआ है। भाई किससे जुड़ा हुआ है कोहलर?
कोहलर का संबंध है आपके गेस्टाल्टवाद से। गेस्टाल्टवाद को ही अपन किस नाम से जानते हैं दोस्तों? संज्ञानवाद, है ना, इसी को अपन कहते हैं पूर्णवाद। तो यहां पे कोहलर के अनुसार यह सिद्ध करना चाहता है कि सीखना एक संज्ञानात्मक कार्य है, कि सीखना कोई उद्दीपक अनुक्रिया से नहीं होता, बल्कि सीखना जो होता है वो संज्ञान से होता है, एक ज्ञानात्मक कार्य है, उसके लिए दिमाग की जरूरत पड़ती है, तब व्यक्ति अधिगम करता है। और इसने अपने सिद्धांत के अंतर्गत सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जो माना है वो माना है सूझ को। भाई किसको महत्वपूर्ण माना है दोस्तों? सूझ। किसी भी समस्या का एक आकस्मिक समाधान आ जाना सूझ कहलाता है। भाई किसी भी समस्या का आप समाधान कर रहे हो, उसके ऊपर विचार कर रहे हो और उस समस्या का अचानक से आपके दिमाग में कोई समाधान आ जाए, उसे हम क्या कहते हैं? सूझ कहते हैं। तो कोहलर जो इनसाइड लर्निंग थ्योरी दी थी, जिसकी किताब का नाम क्या था? गेस्टाल्टवाद, जिसकी किताब का नाम था दोस्तों। इस पुस्तक में इसने इस सिद्धांत को रखा है और आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि इन्होंने अपने थ्योरी के अंतर्गत यह बताया था कि सीखना एक संज्ञानात्मक क्रिया है, एक संज्ञानात्मक कार्य है जो सूझ के द्वारा निष्पादित होती है, जो सूझ के द्वारा पूरी होती है। तो यहां पे इस प्रश्न का आपका जो उत्तर निकलेगा दोस्तों वो क्या निकल जाएगा? यह एक प्रकार का संज्ञानात्मक कार्य है। सूझ जो होती है दिमाग जो भाई जिस सूझ का मतलब क्या है? जानवरों को सूझ नहीं सूझती। सूझ का मतलब इस व्यक्ति को सूझता नहीं है। सूझने का मतलब क्या है? इस व्यक्ति को क्या करना है इसको कुछ पता ही नहीं चलता है, कोई आइडिया ही नहीं आता है, कुछ विचार। सूझने का मतलब विचार आना, कोई विचार ही नहीं आता है। जानवरों के पास में विचार नहीं आता, क्यों नहीं आता? क्योंकि उनके पास में संज्ञान नहीं है, उनके पास में बुद्धि नहीं है, वो चिंतन नहीं कर सकते, है ना, वो पुनर्संगठन नहीं कर सकते, है ना, वो किसी चीज के ऊपर मनन नहीं कर सकते, है ना, किसी चीज के समस्या का समाधान की परिकल्पनाओं का निर्माण नहीं कर सकते। इसीलिए संज्ञानवाद और व्यवहारवाद में बड़ा अंतर यही है कि व्यवहारवाद जानवरों के अधिगम पे भी बल देता है कि अधिगम जानवर भी कर सकते हैं, जबकि संज्ञानवाद जानवरों के ऊपर बात नहीं करता। यह कहता है कि नहीं, संज्ञान या संज्ञान का निर्माण या अधिगम वही व्यक्ति कर सकता है जिसके अंदर सूझ होती है, जिसके अंदर संज्ञान होता है, जिसके अंदर समझने की शक्ति होती है, जो अवबोध कर सकते हैं उनके अंदर सूझ उत्पन्न होती है, जो अवबोध नहीं कर सकते हैं, जो समझ नहीं सकते उनमें सूझ नहीं हो सकती। ये इनकी एक मूल थ्योरी है। लेकिन यहां पे आपका उत्तर जो सही हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा कि कोहलर यह सिद्ध करना चाहता है कि सीखना एक प्रकार का ज्ञानात्मक या कौन सा कार्य हो जाएगा, संज्ञानात्मक कार्य। चलिएगा अगला प्रश्न क्या कहता है, कोहलर के सिद्धांत को किस मनोवैज्ञानिक ने कहा है कि यह सिद्धांत खोज करके सीखने पर बल देता है? गेट्स। थर्ड वाले प्रश्न इसको क्या समझना है? कोहलर के किस सिद्धांत को मनोवैज्ञानिक ने यह कहा है? सेम प्रश्न वापस कैसे आ गया? गेस्टाल्टवाद के अनुसार सबसे ज्यादा जरूरी क्या है? यानी कि संज्ञानवाद के अनुसार, समग्रवाद के अनुसार, संपूर्णवाद के अनुसार सबसे ज्यादा जरूरी क्या है? संवेदना, व्यक्तित्व, संकेत या सूझ। तो गेस्टाल्टवाद सिद्धांत की बात करें दोस्तों, मैंने अभी बताया था, इनके अनुसार सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है सूझ।
बिना सूझ के व्यक्ति कभी भी समस्या का समाधान नहीं कर सकता। जब तक उसके अंदर सूझ नहीं आएगी तब तक उसको पता ही नहीं चलेगा कि उससे आगे करना क्या है, क्योंकि ये संपूर्ण परिस्थिति को पढ़ते हैं। देखिएगा दो तरीके होती है। कारण क्या होता है कि इनका आपने चिंपेजी वाला एक वो देखा होगा आपने कि एक चिंपेजी को, सुल्तान को एक पिंजरे में बंद कर दिया जाता है और एक उस पिंजरे के अंदर दो जगह पे अलग अलग जगह पे छड़ी रख दी जाती है और पिंजरे से कुछ दूर बाहर केले रख दिए जाते हैं। चिंपेजी को भूख लगती है, चिंपेजी पिंजरे में से हाथ निकाल करके लंबा करता है, उसके केले वहां पे हाथ नहीं लगते। वो वापिस बैठ जाता है, चिंतन करने लगता है। अचानक से उसका ध्यान एक छड़ी के ऊपर जाता है। वो एक छड़ी को हाथ में पकड़ता है, पिंजरे से छड़ी को बाहर निकलता है, केले को अपनी ओर खींचने की कोशिश करता है, लेकिन वो छड़ी भी नहीं पहुंच पाती। फिर भी छड़ी को अपने पास में रख करके फिर चिंतन करता है। फिर उसकी नजर दूसरी छड़ी पर पड़ती है, वो दोनों छड़ियों को आपस में चिपकाता है, बाहर निकालता है और केले को अपनी तरफ से खींच लेता है। तो चिंपेजी को, सुल्तान को यह सूझ कब आई कि मैं इन लकड़ियों को मिला करके केले को खींच लेता हूं? यह सूझ उसके दिमाग में तब आई जब वो लकड़ियां उनके पास में थी। यदि वो छड़ियां उसके पास में नहीं होती तो उसको सूझ भी नहीं आती। यानी कि यह सिद्धांत क्या कहता है कि सूझ तब उत्पन्न होती है जब समस्या समाधान के समस्त पहलू बालकों के आसपास में हो, समस्त पहलू बालकों के समक्ष हो, परिस्थिति संपूर्ण रूप से स्पष्ट हो, तब लोगों के अंदर सूझ उत्पन्न होती है, बाकी सूझ उत्पन्न नहीं हो सकती है। बिना सूझ उत्पन्न होने के लिए समाधान के तत्व या समाधान के जो संगठन होते हैं उनके पास में होना जरूरी है, उनका निकट होना जरूरी है। तो गेस्टाल्टवाद के अनुसार सबसे ज्यादा जरूरी क्या है दोस्तों, तो क्या मानोगे? सूझ। चलिएगा, गेस्टाल्टवादियों के अनुसार व्यक्ति किसी वस्तु को देखता है। गेस्टाल्टवादियों के अनुसार व्यक्ति किसी भी वस्तु को कैसे देखता है? आवश्यकता के अनुरूप, समग्रता के आधार पर, किसी विशेष भाग के आधार पर या कुछ भाग के आधार पर। इसके अनुसार कोई भी व्यक्ति यदि किसी वस्तु को देखता है, किसी वस्तु का ऑब्जर्वेशन करता है, किसी वस्तु का निरीक्षण करता है या किसी वस्तु का अवलोकन करता है, तो वो क्या देखता है दोस्तों? तो गेस्टाल्टवादियों के अनुसार व्यक्ति किसी वस्तु को देखता है आवश्यकता के अनुरूप नहीं, ये आवश्यकता के अनुरूप व्यवहारवाद, किसी विशेष भाग के आधार पर नहीं, कुछ भागों के आधार पर नहीं, समग्रता के आधार पर। देखिएगा, ये शब्द याद रखिएगा, समग्र, संपूर्ण, समग्र का सिद्धांत, संपूर्णता का सिद्धांत, गेस्टाल्टवाद का सिद्धांत, है ना। सामान्य तौर पर सीधा सीधा पूछ ले आपको, केवल संज्ञानवाद का प्रमुख सिद्धांत, वो भी यही। तो ये बहुत सारे नाम जो होते हैं आपके, उसके बाद में इनसाइड लर्निंग, ये सारे सिद्धांत के नाम एक है। ये एक संप्रदाय आया था जिसका नाम था संज्ञानवाद संप्रदाय, और संज्ञानवाद संप्रदाय के जनक थे मैक्स वर्दाइमर। मैक्स वर्दाइमर इसको लेकर के आया था, और ये संपूर्णता के ऊपर बल देते हैं कि आपको यदि अधिगम करना है तो बालकों के सामने विषय वस्तु पूर्ण रूप से स्पष्ट होनी चाहिए। पहले संपूर्ण जानकारी दो, फिर उसके छोटे भाग में बताओ। मतलब पूर्ण से अंश की तरफ काम करने पर यह सिद्धांत बल देता था कि किस तरीके से आप पूर्णता से एक भाग की तरफ चल सकते हो, पूर्ण से अंश की ओर चल सकते हो। तो पहले बालकों को विषय वस्तु पूर्ण रूप में प्रकट करनी चाहिए, क्योंकि बालकों में सूझ तब उत्पन्न होगी जब विषय वस्तु उनके सामने पूर्ण रूप में होगी। यदि आप पहले टुकड़ा टुकड़ा में रखोगे तो बालक दिमाग ही नहीं लगा पाएगा क्या करूंगा। देखिएगा, आप घर पे पढ़ रहे हो, पढ़ते पढ़ते किसी टॉपिक में अचानक से अटक गए, इसका उत्तर क्या होगा? अब इसका उत्तर सही क्या है इसका पता लगाने के लिए आप क्या करोगे? इसका पता लगाने के लिए आपको किसी न किसी किताब की आवश्यकता होगी। अब आप सोचोगे कि इसका उत्तर क्या सही है, क्या सही है, क्या सही है। आपको अचानक से सूझ उत्पन्न हुई, अरे मेरे पास वो किताब पड़ी उसमें इसका उत्तर हो सकता है। आप तुरंत उस किताब को लेकर के आए, देखा और उसका समाधान हो गया। यह आइडिया दिमाग में कब आया? जब आपके पास में किताब पड़ी थी। यदि आपके पास में किताब नहीं होती तो सूझ भी उत्पन्न नहीं होता। यानी कि परिस्थिति संपूर्ण रूप में थी तो सूझ उत्पन्न हो गई, संपूर्ण रूप में नहीं होती तो सूझ उत्पन्न नहीं हो सकती थी। यह समग्रता के ऊपर जोर देते, संपूर्णता के ऊपर जोर देते, पूर्णता के ऊपर जो जोर देते दोस्तों वो कौन देते हैं? आपके गेस्टाल्टवादी। तो समग्रता के आधार पर किसी विषय वस्तु को देखता है, पूर्णता के आधार पर किसी विषय वस्तु को देखता है, किसी एक भाग को देख करके ही अपना अनुमान नहीं लगा लेता। समस्या का समाधान तब होता है जब आप किसी विषय वस्तु, किसी व्यक्ति, दिखने में कोई व्यक्ति अच्छा है तो आप ऐसे थोड़ी कह सकते हो कि ये अच्छा है। वो अच्छा तब है जिसके अब नैतिक गुण भी पता चले, सामाजिक गुण भी पता चले, सांवेगिक गुण भी पता चले, उसका व्यक्तित्व भी पता चले, ये सब भी जरूरी है। किसी एक पहलू को देख करके कह सकते हो कि व्यक्ति अच्छा है। हम बार बार किसी व्यक्ति को देख करके एक शब्द का प्रयोग करते हैं, ये स्मार्ट है, ये स्मार्ट किससे? दिखता अच्छा है इसलिए स्मार्ट है, है ना, इसका शारीरिक आकार अच्छा है इसलिए स्मार्ट है। नहीं, आप किसी व्यक्ति को स्मार्ट तब कहोगे जब नैतिकता, सामाजिकता, सांवेगिकता, व्यक्तित्व, बुद्धि, है ना, हर एक पहलू का आप अध्ययन करोगे संपूर्ण रूप में, तब कहोगे ये व्यक्ति स्मार्ट है। तो किसी एक भाग के ऊपर नहीं, संपूर्ण भाग के ऊपर जाकर के व्याख्या करते हो तब व्याख्या सही होती है। एक भाग के ऊपर व्याख्या करती हो तो फिर क्या होता है भाई, किसी व्यक्ति को बाहर से देख करके लग रहा है कि ये स्मार्ट है, है ना, और स्मार्ट है तो आपने किसी भी प्रकार के उसके साथ में कोऑर्डिनेट हो गए, किसी भी प्रकार से उसके साथ में आपने रिश्ता बना लिया, फिर थोड़े दिन बाद में पता चलता है कि नहीं केवल दिखने में अच्छा था, बाकी कुछ पता ही नहीं था। ऐसा नहीं होना चाहिए, हर एक चीज से आपका भागी होना चाहिए, हर एक चीज से, है ना। फिर नौकरी वोकरी लग जाएगी, शादी वादी के लिए लड़के वड़के देखने के लिए जाओगे, भाई पहले आएगा भाई बिना नौकरी वालों को तो कौन देता है, आजकल संभावना ही नहीं बनती है। सरकारी नौकरी लगने के बाद रास्ते खुल जाते हैं, जाओगे वहां देखने के बाद मान लीजिए कि आपने किसी को देख लिया, देखते ही पहले एक तो भावों को कंपटीशन वाले बच्चे जो होते हैं इन चीज में ध्यान कम देते हैं, तो पहले से ही वो रहते हैं, तो किसी को देखने के बाद में अचानक से आपको लगा कि नहीं स्मार्ट है, देखते ही आपने हाँ भर दी, बढ़िया है, फिर शादी वादी करके लेकर के आ गए, क्योंकि एक पहलू को देखा था आपने, घर पे लेकर के आए, फिर सुबह सुबह चाय बना करके लेके आए, तो फिर आप गेस ही नहीं कर पा रहे हो कि ये चाय है या रामदेव जी के पतंजलि का काढ़ा है। कारण क्या है? आपने ट्राई नहीं किया किसी दूसरे पहलू को देखने का, परिणाम नकारात्मक निकल गए। इसीलिए व्यक्ति को जानने के लिए संपूर्ण परिस्थिति को जानना जरूरी होता है, यह कहता है गेस्टाल्टवाद। तो समग्रता के आधार पर जो होगा बी।
कोहलर निम्न में से किससे संबंधित है? व्यक्तित्व के सिद्धांत, अभिप्रेरणा का सिद्धांत, विकास के सिद्धांत या अधिगम के सिद्धांत। देखिए कोहलर ने जो सिद्धांत दिया था वो किसका दिया था? आपके अधिगम का सिद्धांत दिया था, लर्निंग थ्योरी दी थी, जिसको इनसाइड लर्निंग थ्योरी के नाम से जानते हैं, अंतर्दृष्टि अधिगम का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। इसका संबंध सीखने से था और सीखने की प्रक्रिया को इसने संज्ञानात्मक माना है, जिसका मूल तत्व माना है सूझ, और सूझ तब उत्पन्न होती है जब संपूर्ण परिस्थिति बालकों के सामने स्पष्ट होती है। ये तीन बातें आपको मोटे मोटे तौर पर इसके संबंध में क्या रखनी है दोस्तों, ध्यान रखनी है। बिल्कुल अधिगम के सिद्धांत यहां पे सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से मनोवैज्ञानिकों के समूह में से कौन सा समूह पूर्ण रूप से संज्ञानात्मक सिद्धांत से संबंधित नहीं है? यानी कि आपके सामने चार एक ऑप्शन दे रखे, प्रत्येक ऑप्शन में तीन तीन चार चार मनोवैज्ञानिकों, तीन तीन मनोवैज्ञानिकों के नाम है। आपको बताना है कि इनमें से कौन से तीन मनोवैज्ञानिक एक साथ ऐसे हैं जिनका संबंध केवल संज्ञानवाद से है, जिन्होंने सॉरी संज्ञानात्मक विकास से है, जिन्होंने सारे के सारे संज्ञानात्मकता के सिद्धांत दिए। यहां पे देखिए टोलमैन, ब्रूनर, बंडूरा की बात करें, ब्रूनर ने दिया, बंडूरा ने नहीं दिया, ये उत्तर नहीं होगा। बंडूरा सामाजिक अधिगम से कैसे मान ले। वर्दिमर, कोहलर और पियाजे, देखिए देखा जाए तो सही है, जीन पियाजे ने भी कौन सा दिया था दोस्तों, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया, कोहलर ने भी संज्ञानात्मकता का दिया, और वर्दिमर जो है ये भी संज्ञानात्मक गेस्टाल्ट से जुड़ा हुआ है, तो ये ऑप्शन सही लग रहा है एक बार। कोप्ता, आसुबेल या बेल, नहीं आसुबेल हो गई नहीं, कोई कैसे हो जाएगा इसने तो दी। वर्दाइमर नहीं, वर्दाइमर ठीक है, ब्रूनर को भी अगर अपन डाल डाल देते तो बंडूरा नहीं है, ये भी नहीं होगा, तो यहां पे आपका उत्तर हो जाएगा बी। मैक्स वर्दाइमर जो आपके क्या लेकर के आया था, गेस्टाल्टवाद संप्रदाय लेकर के आया था, जिन्होंने सूझ के ऊपर काम करना शुरू किया था, गेस्टाल्टवाद संप्रदाय है ना। और कोहलर कौन था जिसने गेस्टाल्टवाद सिद्धांत का निर्माण किया था। जीन पियाजे कौन था, गेस्टाल्टवाद पर या संज्ञानात्मक विकास पर सबसे पहले व्यवस्थित और क्रमबद्ध अध्ययन करने वाला प्रथम मनोवैज्ञानिक जो था वो था जीन पियाजे। इन्होंने अपने ही पुत्रों के ऊपर, अपनी संतानों के ऊपर इन्होंने अध्ययन करके संज्ञानात्मक विकास को एक स्पष्ट रूप से क्या किया था, परिभाषित किया था। तो यहां पे आपका उत्तर जो सही निकलेगा दोस्तों बी वाला निकल जाएगा, वर्दाइमर, कोहलर और पियाजे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा भाई। क्लियर? ये देखिए ये प्रश्न नहीं है, मैं आपको पहले ही कह रहा हूं, केवल प्रश्न नहीं है। यदि आप इसको केवल प्रश्न मान रहे हो तो और गलती कर रहे हो। केवल प्रश्न नहीं है, प्रश्नों के माध्यम से आपको वास्तविक कंसेप्ट तक ले जाने की एक प्रक्रिया है कि आप वास्तविकता में समझो कि ये कोहलर क्या है। तो प्रश्नों के माध्यम से एक एक चीज चार चार बार आ जाती है तो आपके कंसेप्ट और ज्यादा क्लियर हो जाते हैं, पता चल जाता है कि वास्तविकता में कोहलर ने क्या किया है या कोहलर के सिद्धांत का जो मूल प्रतिपादन का जो क्रिया रही है, मूल नियम जो रहा है वो क्या है, इसका पता कैसे चलता है आपको, इस चीज से चलता है, आपको पता होना चाहिए। अब आपसे बोला निम्न में से कौन सा तथ्य सही नहीं है। चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा तथ्य सही नहीं है। सही है या नहीं पूछा है, कौन सा तथ्य सही नहीं है यह आपको बताना है भाई। गेस्टाल्टवाद सिद्धांत को प्रस्तुत करने वाला मनोवैज्ञानिक कुर्ट कोफका है।
गेस्टाल्टवाद सिद्धांत का प्रयोगकर्ता कोहलर है। गेस्टाल्टवाद के जनक मैक्स वर्दाइमर है। गेस्टाल्टवाद नामक पुस्तक कोहलर ने लिखी। देखिए ये बिल्कुल सही है, गेस्टाल्टवाद नामक पुस्तक कोहलर ने लिखी। इसी पुस्तक के अंतर्गत उसने अपने सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। संज्ञानात्मक या संज्ञानवादियों की जो सबसे बेस्ट पुस्तक है, जो सबसे विश्वसनीय पुस्तक भी कोहलर ने लिखी थी। ये कथन बिल्कुल सत्य है। इसने पूछा है असत्य, तो ये उत्तर नहीं होगा। गेस्टाल्टवाद का जनक मैक्स वर्दाइमर है, बिल्कुल संज्ञानवाद का जनक संप्रदाय जो है वो कौन लेकर के आया था? मैक्स वर्दाइमर लेकर के आया। कुर्ट लेविन, कुर्ट कोपका इनके प्रबल समर्थक रहे थे उस वक्त। तो बिल्कुल ये बिल्कुल सही है, गेस्टाल्टवाद का जनक आपके जो है मैक्स वर्दाइमर सही है। गेस्टाल्टवाद सिद्धांत का प्रयोगकर्ता कोहलर है, बिल्कुल गेस्टाल्टवाद के ऊपर प्रयोग जो किया था वो कोहलर ने किया था इनसाइट लर्निंग थ्योरी के द्वारा, ये भी बिल्कुल सही, ये भी उत्तर नहीं होगा। अगर तीन नहीं है तो अपने आप चौथा उत्तर तो वैसे ही सही होना ही है, लेकिन फिर भी देख लेते अपन। गेस्टाल्टवाद सिद्धांत को प्रस्तुत करने वाला मनोवैज्ञानिक कुर्ट कोपका है, नहीं, इसको प्रस्तुत करने वाला मनोवैज्ञानिक कोहलर है। तो असत्य कथन इन्होंने पूछा था कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो ए वाला उत्तर आपके यहां पे क्या नहीं होगा दोस्तों, सही नहीं होगा। आ रहा है समझ में तो आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि ऐसे ही पढ़ते जा रहे हो, बस रटते जा रहे हो, करा रहे हैं सर धीरे धीरे, है ना, बिल्कुल हो जाना चाहिए। अभी तो एग्जाम आगे जाएगा तो मैं आपके और बड़े बड़े कंसेप्ट क्लियर करवा दूंगा साइकोलॉजी के, है ना। अभी तो मेरा स्तर बहुत छोटा है, बहुत अपन सरल से कठिन की ओर जाएंगे। मैं जीरो से, आपको कितना आता है मैं ये मान ही नहीं रहा हूं, आपने कितना पढ़ रखा है ये मान ही नहीं रहा हूं, मैं तो ये मान रहा हूं कि नहीं पढ़ रखा है, मैं जीरो से पढ़ा रहा हूं बिल्कुल। तो ये सरल वाले भाग है, धीरे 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 स्तर कठिनाइयों का बढ़ता जाएगा। वजह से ये भी कॉलर के प्रश्न है, अगली बार जब भी कॉलर के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे वो उनका लेवल बहुत बड़ा होगा, अच्छा होगा, इससे ऊपर वाला होगा, लेकिन उसका ऊपर वाले का उत्तर देने के लिए पहले बेस तो क्लियर हो, भाई नीचे वाला भाग तो क्लियर हो, फिर अपन जाएंगे। पता ही नहीं है ना, जोड़ बाकी गुणा भाग नहीं आता तो सीधा एलसीएम एमसीएम के सवाल अपन नहीं कर सकते ना। एलसीएम तब कर पाएंगे जब जोड़ बाकी गुणा भाग वगैरह अपन ने पहले से सीख रखे हो, तो बेस क्लियर होना जरूरी। तो अपन ये बेस के ऊपर काम कर रहे हैं अभी। कोहलर के सिद्धांत को किस मनोवैज्ञानिक ने कहा कि यह सिद्धांत समस्या समाधान पर बल देता है? भाई क्रो एंड क्रो ने। ये फैक्ट वाले प्रश्नों में ज्यादा लोड नहीं लेना है। जो संबंध स्किनर का चूहों से है वह थॉर्नडाइक का बिल्लियों से था, वही संबंध कोहलर का था कबूतर से, कुत्तों से, मुर्गियों से या वन मानुष से। एक गरीब प्रश्न बिल्कुल बिल्कुल वन मानुष पर दिया था, जिसको अपन चिंपेजी के नाम से जानते हैं। भाई किसके नाम से जानते हैं? चिंपेजी भी कहते हैं इनको। इसका इन्होंने नाम रखा था सुल्तान। क्या नाम रखा था? सुल्तान। सुल्तान का अर्थ होता है ऐसे लोग जो शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ और हष्टपुष्ट हो, उसको कहा जाता है सुल्तान। तो चिंपेजी का इसने नाम रखा था सुल्तान, और इसके दो प्रयोग किए थे इन्होंने। कितने प्रयोग किए थे दोस्तों?
दो प्रयोग किए थे, आपको पता होगा, एक प्रयोग था इनका छड़ी वाला और एक प्रयोग था इनका बॉक्स वाला, है ना। एक तो बॉक्स के चढ़ के ऊपर चढ़ करके जो केले तोड़ता है वो, और एक जो आपको ध्यान रखना है कि छड़ी के आधार पर करते हैं वो। दो प्रयोग इन्होंने किए थे, इनको परिणामित करने के लिए एक एक उपप्रयोग और किया था, लेकिन दो प्रयोग इनके मुख्य माने जाते हैं, बॉक्स वाला और छड़ी वाला, जो चिंपैंजी के साथ में किया था केले को छत के ऊपर लटका करके। तो यहां पे आपका उत्तर हो जाएगा वन मानुष सही हो जाएगा, सिंपल सा प्रश्न है। सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत से संबंधित कौन सा तथ्य नहीं है, यह बताना है। इनमें से कौन सा तथ्य नहीं है? सूझ और अंतर्दृष्टि के सिद्धांत में से कौन सा तथ्य नहीं है, आपको यह बताना है। यह सिद्धांत छोटे बालकों के लिए उपयोगी है, गणित तथा विज्ञान जैसे कठिन विषयों के लिए लाभप्रद है, किशोरावस्था के बालक हो या बड़ी कक्षाओं के अधिगम हेतु उपयोगी है, उच्च मानसिक योग्यताओं का विकास संभव है। देखिएगा ये जोर किसके ऊपर दे रहे हैं, पहले ये समझिएगा। ये जोर दे रहे हैं आपके सूझ के ऊपर भी, सूझ का मतलब दिमाग के ऊपर जोर दे रहे हैं। अब देखिएगा यहां पे उच्च मानसिक योग्यताओं का विकास संभव है, बिल्कुल है। सूझ उन्हीं लोगों में होंगी जिनकी मानसिक योग्यताएं बढ़ाने में, अगर आपको अपना दिमाग का लेवल ऊपर ले जाना है तो सूझ के आधार पर करके सीखना होगा। बिल्कुल ये कथन सत्य है, तो ये तो उत्तर नहीं होगा। इन्होंने स्वतंत्र जो पूछा है वो असत्य पूछ लिया, ये नहीं होगा। किशोरावस्था के बालक हो या बड़ी कक्षाओं के बालक अधिगम हेतु उपयोगी है, बिल्कुल बड़ी कक्षाओं के बालकों को या किशोरावस्था के, दोनों बात एक ही, किशोरावस्था के बालक ही बड़ी कक्षा के बालक होते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। गणित और विज्ञान जैसे कठिन विषयों के लिए लाभप्रद ये विषय चलते ही सूझ से हैं, इनमें तो सूझ की आवश्यकता सबसे ज्यादा होती है, ना अटक जाते और अचानक से अच्छा ये सूत्र लगाएंगे ये उत्तर आ जाएगा। इनका तो मेन जो है वही सूझ है, ये तो हो, ये भी सत्य, ये भी तीनों असत्य है तो चौथा वाला अपने आप, तीनों सत्य है तो चौथा वाला अपने आप असत्य निकलेगा। यह सिद्धांत छोटे बालकों के लिए उपयोगी नहीं है, छोटे बालकों के इसका अधिगम नहीं कराया जा सकता। छोटे बालक उद्दीपक अनुक्रिया से अध्ययन करते हैं, उद्दीपक अनुक्रिया से अधिगम करते हैं। छोटे बालक अभिप्रेरणा से अधिगम करते हैं, छोटे बालक पुनर्बलन से अधिगम करते हैं, छोटे बालक अनुकरण से अधिगम करते हैं। छोटे बालकों के अंदर सूझ उत्पन्न हो यह जरूरी नहीं है, उसके लिए मानसिक परिपक्वता की आवश्यकता होती है जो एक उम्र में जाकर के हमें प्राप्त होती है। एक उम्र के बाद जो है दोस्तों उस परिपक्वता को हम क्या कर लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं। तो यहां पे आपका उत्तर निकलेगा ए वाला उत्तर क्या निकल जाएगा दोस्तों, सही निकल जाएगा। सूझ एवं अंतर्दृष्टि के सिद्धांत से संबंधित कौन सा तथ्य है? ये चार आपके सामने एक उदाहरण है जिसके आधार पर आपको बताना है कि कौन सा तथ्य यहां पर सही होगा। रीट के एग्जाम को देख करके तैयारी करना, पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, इस क्रम को आगे बढ़ाओ। कर्मण्यवादी का रस्ते मां फलेसु कदाचनम। और एक हो जाएगा आपके बालक का दूध की बोतल को देख करके रोना। देखिएगा, दूध की बोतल को देख करके रोना यह उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया है किसी चीज को पहचानने के, यह उत्तर नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता। कर्मण्येवाधिकारस्ते मां फलेषु कदाचनम, कर्म करते चलो, फल की चिंता मत करो। क्या यह सिद्धांत ये कहता है? नहीं, कर्म दिमाग से करो, फल को देखो फिर कर्म करो। यह सिद्धांत इस चीज के ऊपर, पहले परिणाम को देखो, हाँ ये पड़ा है लक्ष्य, अब इसके पीछे कर्म करो। पहले केले देखे उसके बाद में क्रिया की, पहले ऐसे झाड़ियों को पकड़ के नहीं नहीं मुझे भूख लग रही है। केवल कर्म नहीं, कर्म दिमाग से करो। केवल कर्म करते रहोगे, दिमाग नहीं लगाओगे, चिंतन नहीं करोगे, तर्क नहीं करोगे। ये बात बिल्कुल भगवत गीता की सही है, कर्मण्यवादी का रस्ते मां फलेसु कदाचनम। लेकिन कर्म करने का एक तरीका होना चाहिए, कर्म में चिंतन होना चाहिए, कर्म में तर्क होना चाहिए, कर्म में मानसिक शक्तियों का प्रयोग होना चाहिए, कर्म में दिमाग होना चाहिए, कर्म में परिकल्पनाएं होनी चाहिए, है ना। कर्म की एक अपनी अभिवृद्धि होनी चाहिए, कर्म की अभिक्षमताएं बहुत अधिक होनी चाहिए दोस्तों। ऐसे ही कर्म नहीं करना है, कर्म सब लोग करते हैं। एक मजदूर दिन भर काम करता है, शाम को पांच सौ रुपए के लेकर के जाता है। एक टीचर एक घंटे पढ़ा करके दो हजार रुपए लेकर के जाता है। दोनों में अंतर है, दोनों ने कर्म किए, एक ने दिमाग लगाया है, एक केवल कर्म करता चला गया। तो कर्म किस दिशा में करना है, किस तरीके से करना है, किस लक्ष्य के लिए करना है, यह जरूरी होता है दोस्तों। केवल कर्म करना नहीं होता है। इस लाइन को बहुत गंभीरता से समझिएगा, लोग लाइटली समझते हैं हमारा काम कर्म है भाई, फल जो देना होगा भगवान का काम, बात बिल्कुल सही, लेकिन कर्म की दिशा तो हो भाई। मेरा काम है पढ़ाई करना, नंबर आना नहीं आना अलग बात है, लेकिन पढ़ाई उतनी हो कि नंबर आ जाए, पहले यह भी तो जरूरी है। कर्म की दिशा क्या है, पढ़ने का तरीका क्या है, क्या पढ़ रहे हो, कैसे पढ़ रहे हो, किस तरीके से पढ़ रहे हो, कितना पढ़ रहे हो, यह भी तो मैटर रखेगा कि केवल बस पढ़ लेते हैं। पढ़ने में तो साइकोलॉजी पढ़ लो, छह घंटे तक नंबर, छह महीने तक नंबर नहीं आएगा, बाकी सब्जेक्ट में रह जाओगे। जरूरी नहीं, दिशा सही होनी जरूरी है। यह भी इसको नहीं परिभाषित करता। रीट के एग्जाम को देख करके तैयारी करना यह उपलब्धि अभिप्रेरणा का सिद्धांत है। अवसर आने पर आप काम करना प्रारंभ कर देते हो, यह भी नहीं होगा दोस्तों। इसका उत्तर होगा, देखिए यहां लग रहा है पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, ये सूझ है, आपको दे दिया जाए, बताओ पांच, दस, पंद्रह, फिर डोर डोर दे दिया, बताओ आगे क्या आएगा, इसके आगे क्या, ये सूझ है। ये आप दिमाग लगाओगे चिंतन के आधार पर, क्योंकि संख्यात्मक श्रेणी के अंतर्गत सूझ का सिद्धांत सबसे ज्यादा काम करता है। ये गणितीय संख्या है और गणित को सीखने के लिए अंतर्दृष्टि का सिद्धांत सबसे बेस्ट रहता है। यहां पे आपका उत्तर हो जाएगा बी वाला उत्तर क्या रह जाएगा सही। कोहलर ने अपने सिद्धांत में कौन सा संप्रत्यय नहीं बताया? दुश्चिंता, पुनर्संगठन, लक्ष्य या संगठन, कौन सा नहीं बताया है? इसका आपको उत्तर देना है कि इसने अपने सिद्धांत में कौन सा नहीं बताया भाई।
देखिएगा, एक तो बताया था इसने लक्ष्य, लक्ष्य के बाद बताया था बाधा, बाधा के बाद इन्होंने बताया था तनाव, तनाव के बाद बताया था इन्होंने संगठन, संगठन के बाद बताया था इन्होंने पुनरुत्थान, या इसको कहा जाता है पुनर्संगठन। भाई क्या कहा जाता है आपके? पुनर्संगठन। ये इस प्रकार से इन्होंने पूरा क्रम बताया था कि पहले प्राणी लक्ष्य को देखेगा, फिर लक्ष्य के सामने बाधा आएगी। पहले चिंपैंजी ने केले को देखा, बाधा आई, हाथ नहीं पहुंच रहा है, फिर उसके दिमाग में आया तनाव, तनाव आते ही वो परिकल्पना करते रहा, परिकल्पना करते रहा, छड़ियों का किया संगठन, पहले एक छड़ी का संगठन किया, नहीं पहुंचा, फिर दूसरी छड़ी को जोड़ करके पुनरुत्थान किया और पहुंच गया। ये इनका एक क्रम था। तो इन्होंने ये संप्रत्यय बताए थे। टोटल संप्रत्यय कितने थे आपके? पांच संप्रत्यय थे। कौन सा नहीं बताया? दुश्चिंता नहीं बताया भाई। कौन सा नहीं बताया था? दुश्चिंता की बात जो है आपके कोहलर नहीं करता है, ये आपको याद रखना है। कोहलर ने कौन सा बताया था आपके ये? तो पांच संप्रत्यय, लक्ष्य, बाधा, तनाव, संगठन और पुनरुत्थान। पांच संप्रत्यय किसने बताए थे आपके? कोहलर के अंतर्दृष्टि के सिद्धांत में बताए थे। क्लियर? चलिएगा, बीएफ स्किनर ने किस सिद्धांत के बारे में कहा कि अब तक के सीखने के समस्त सिद्धांतों में सर्वश्रेष्ठ हैं, जिसे उसने चालक न्यूनता का सिद्धांत भी कहा? स्किनर ने किस सिद्धांत को यह कहा कि अब तक तक के जितने भी सीखने के सिद्धांत आए हैं, अब तक के जितने भी अधिगम के सिद्धांत आए हैं, उन सब के अधिगम के सिद्धांतों में से यह सिद्धांत सबसे बेस्ट है, जिसको उसने नाम भी दिया था चालक न्यूनता का सिद्धांत। यह किसका था? गुथरी का सिद्धांत, थोरनडाइक का सिद्धांत, हल का सिद्धांत या उपयुक्त सभी? दोस्तों यह सिद्धांत था सीएल हल का, जिसको अपन पुनर्बलन या प्रबलन का सिद्धांत भी कहते हैं, रीइंफोर्समेंट थ्योरी, पुनर्बलन का सिद्धांत। स्किनर ने खुद ने कहा था कि भले ही पुनर्बलन का प्रयोग सर्वाधिक स्किनर ने किया हो, लेकिन सीखने की एकदम व्यवस्थित व्याख्या जो की है वो किसने की है? सीएल हल ने। सीएल हल ने जोर दिया था आवश्यकता के ऊपर। भाई किसके ऊपर जोर दिया था? कि सीखना तभी सार्थक है जब वो आवश्यकता की पूर्ति करे। यदि आपने कोई अधिगम किया है और वो आपकी आवश्यकता की पूर्ति नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब वो अधिगम कभी भी सार्थक नहीं हो सकता। अधिगम तभी सार्थक है जब आप वो आपकी आवश्यकता की पूर्ति करें। इन्होंने, क्योंकि इन्होंने कहा कि जब प्राणी को आवश्यकता होती है तब वो अनुक्रिया अधिक करता है, और जब आवश्यकता नहीं होती है तो उसकी अनुक्रिया में कमी आ जाती है। उन्होंने एक बार पिंजरे के अंदर भूखी बिल्ली को दे रखा, देखा कि उसने भोजन के लिए बहुत अधिक अनुक्रियाएं की थी, और एक बार उन्होंने पिंजरे में ऐसी बिल्ली को रखा जिसने पहले से भोजन कर रखा था, तो पहली बिल्ली की तुलना में दूसरी बिल्ली ने अनुक्रियाएं बहुत कम की थी। क्यों की थी? पहले वाली को भोजन की आवश्यकता थी, उसने अनुक्रिया बढ़ाई, दूसरे वाली को भोजन की आवश्यकता नहीं थी, उसने अनुक्रिया नहीं बढ़ाई। तो अनुक्रिया घटना और बढ़ना किसके ऊपर निर्भर करता है? आवश्यकता के ऊपर।
दूसरी चीज, तीसरा इन्होंने दी, एक बार बिल्ली को बंद कर दिया और बाहर उन्होंने आभासी भोजन रख दिया। अब बिल्ली बाहर आई, बाहर आकर के देखा कि भोजन आभासी है, बिल्ली को क्या नहीं मिला, पुनर्बलन नहीं मिला। तो अगले दिन बिल्ली ने अनुक्रिया करना बंद कर दिया। तो तीन नियम दिए इन्होंने, आवश्यकता नहीं होने पर अनुक्रिया धीमी होगी, आवश्यकता होने पर अनुक्रिया में वृद्धि होगी, अनुक्रिया करने के बाद पुनर्बलन नहीं दिया जाएगा तो प्राणी अनुक्रिया करना बंद कर देगा। ये तीन नियम सीएल हल के आपको क्या रखने दोस्तों, याद रखने। कंप्लीट। देखिएगा तो यहां पे आपका उत्तर क्या सही हो जाएगा, सीएल हल का सिद्धांत यहां सही हो जाएगा। सीखना आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया के द्वारा होता है, यह कथन किससे संबंधित है? गुथरी के सिद्धांत, थॉर्नडाइक के सिद्धांत, हल के सिद्धांत या उपयुक्त सभी। अभी मैंने बताया था सीखना तब सार्थक है जब वो आपकी आवश्यकता की पूर्ति करे। आप कहां से पढ़ रहे हो, कैसे पढ़ रहे हो, कितना पढ़ा रहा है, कौन टीचर कितना डिटेल में पढ़ा रहा है, ये कोई मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि जो पढ़ा रहा है वो आपके परीक्षा जैसा है या नहीं है, वो आपकी आवश्यकता की पूर्ति करेगा कि नहीं करेगा। यदि वो आवश्यकता की पूर्ति करेगा तब तो आप उसके साथ में अनुक्रिया अधिक कर लोगे, और यदि वो आपकी आवश्यकता की पूर्ति नहीं करेगा तो आप अनुक्रिया क्या करोगे, कम। या अपने दिमाग से सोचो, भीड़ से मत जाओ। भीड़ कहां पे कितनी भीड़ पड़ रही है, किस कोचिंग पे कितने बच्चे पढ़ रहे हैं, ये मैटर नहीं करता है। कौन सी कोचिंग आपकी आवश्यकता की पूर्ति कर पा रही है, यह मैटर करता है। तो ये जो सिद्धांत दिया था वो किसने दिया था, आपके हल ने दिया था, जिसको अपन रीइंफोर्समेंट थ्योरी के आधार पर जानते हैं भाई। यह कथन है कि उत्तेजक प्रतिमान, यह बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। यह कथन किसका है? एक उत्तेजक प्रतिमान जो एक प्रतिक्रिया के समय क्रियाशील है, यदि वह दोबारा होगा तो उस प्रतिक्रिया को उत्पादित करने की प्रवृत्ति रखेगा। निम्न में से किस सिद्धांत के इंगित करता है, पहले समझिएगा। ये क्या करा इसको सब, एक उत्तेजक प्रतिमान यानी कि मान लीजिए कि यहां पे एक कोई व्यक्ति है, एक कोई प्रश्न है जो एक प्रतिक्रिया करता है, मतलब एक यहां पे कोई उद्दीपक है, स्टिमुलस, इसके प्रति क्या कर रहा है, रेस्पॉन्स कर रहा है, अनुक्रिया कर रहा है। ये कौन है, आपका प्राणी है। ये आपका क्या है दोस्तों, उद्दीपक है, और ये आपके जो बीच में है वो क्या है, आपकी अनुक्रिया है। प्रश्न को समझिएगा, प्रश्न बहुत बड़ा है, अनुक्रिया है। अब ये कह रहा है कि क्रियाशील है, मतलब ये व्यक्ति इसके साथ में अनुक्रिया कर रहा है, इसके साथ में अनुक्रिया कर रहा है। यदि वो दोबारा होगा तो उस प्रतिक्रिया को उत्पादित करने की प्रवृत्ति रखेगा। यह कह रहा है कि यदि इस उद्दीपक के स्थान पर दोबारा ऐसी कोई परिस्थिति बनेगी तो प्राणी वापस वैसी ही अनुक्रिया करने की प्रवृत्ति रखेगा, वैसी ही अनुक्रिया करने की शक्ति रखेगा। यह किस चीज को दर्शा रहा है? यह हल्के प्रबलन को सिद्धांत को समझा रहा है, गुथरी के प्रतिस्थापन के सिद्धांत को समझा रहा है, सीखने के क्षेत्रीय का सिद्धांत है, या स्किनर का प्रबलन का सिद्धांत है। देखिए इस चीज को काटिएगा।
क्षेत्रीयता का सिद्धांत आपके फील्ड थ्योरी के ऊपर जोर देता है, कुर्ट लेविन नहीं है। हल ऐसी कोई बात ही नहीं करता। गुथरी का सिद्धांत प्रतिस्थापन की बात कर रहा है। यह प्रश्न बीच में आज आ गया था, कल मैंने आपको समझाया था कि प्रतिस्थापन क्या होता है। एक प्राणी एक उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया करना सीख जाता है, उस जगह पर यदि दूसरा कोई उद्दीपक आ रहा है तभी प्राणी वैसी ही अनुक्रिया करेगा जैसी पहले करता था। मैंने उदाहरण बताया था, पीटर नाम का लड़का जोन्स को देखकर, जोन्स नाम की आंटी को देख करके हंसता है। एक दिन गुथरी जोन्स नाम की आंटी की जगह पर किसको लेकर क्या जाता है, खरगोश को। तो वो खरगोश को देख के भी हंस रहा है, तो आंटी की जगह पे खरगोश का क्या हुआ है, प्रतिस्थापन हुआ है, तो वापस से क्रिया उत्पादित हो गई है। तो ये लाइन आपके एक बार फर्स्ट ग्रेड के अंतर्गत पूछ भी ली गई है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों। एक उत्तेजक प्रतिमान एक प्रतिक्रिया के समय क्रियाशील है, वह दोबारा होगा तो उस प्रतिक्रिया को उत्पादित करने की प्रवृत्ति रखेगा, यानी कि उस जगह पर आंटी वापस आंटी आ जाएगी खरगोश की जगह पे तो भी वो हंसेगा। पहले खरगोश को देख करके हंसा, अब आंटी आ जाएगी फिर भी उसको देख करके, ये प्रतिस्थापन है। तो यहां पे आपका उत्तर हो जाएगा गुथरी का प्रतिस्थापन का सिद्धांत, जिसके बारे में अपन ने कल पढ़ा था। तो ये चीज भी आपको इसके संदर्भ में क्या होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। ये आपके अपन दो सिद्धांतों के ऊपर आज अपन ने चर्चाएं की थी, एक कॉलर और एक सीएल हल। मैं आपको सीएल हल की दो चीज आपको और बता देता हूं कि सीएल हल ने एक सूत्र का निर्माण किया था जिसका नाम था एसओआर सूत्र। भाई कौन सा सूत्र बनाया था, एसओआर। एस का मतलब क्या होता है यहां पे, स्टिमुलस, या इसको अपन क्या कहते हैं, उद्दीपक, है ना। ओ का मतलब यहां पे ऑपरेंट, या ऑपरेंट को अपन क्या कहते हैं, क्रिया प्रसूत। और आर का मतलब होता है आपके रेस्पॉन्स, और रेस्पॉन्स को अपन क्या कहते हैं, अनुक्रिया। तो ध्यान रखिएगा सीएल हल ने एक सूत्र एसओआर सूत्र को स्वीकार किया था कि सीखने में तीनों चीजें जरूरी होती है, उद्दीपक भी जरूरी है, अनुक्रिया भी जरूरी है और क्रिया प्रसूत भी जरूरी है। उद्दीपक, अनुक्रिया, पुनर्बलन, सबको एक बराबर महत्व देने वाला मनोवैज्ञानिक कौन है आपके ये। एक इसने सूत्र का निर्माण भी किया था जिसको बीडीएच सूत्र के नाम से जाना जाता है, बी बराबर डी इंटू एच, ये भी इसके संदर्भ में याद रखना है। डी का मतलब क्या होता है दोस्तों यहां पे ड्राइव, डी का मतलब क्या होता है ड्राइव, एच का मतलब क्या होता है यहां पे हैबिट, एच का मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों आपके हैबिट, यानी कि ड्राइव का मतलब हिंदी में बताऊं तो चालक, और यहां पे क्या हो जाएगी आदत। हैबिट को अपन क्या कहेंगे, आदत। कि यदि आप ड्राइव, आपके अंदर किस चीज की कितनी आवश्यकता है उसका गुणा यदि आप अपनी आदत से करते हो तो आपके व्यवहार का जन्म होता है, तब आपके बिहेवियर का जन्म होता है कि आपको कितनी चीज की रिक्वायर है और उस रिक्वायर को पूरी करने की आदत कितनी है, आपको इस नौकरी की आवश्यकता कितनी है और आपको पढ़ने के कितने घंटे की आदत है, इन दोनों का गुणा करोगे आपके व्यवहार का जन्म हो जाएगा। यह बात कहने वाला भी कौन था, सीएल हल। तो किस सूत्र को निर्माण किया था, बीडीएच सूत्र को, और किस सूत्र को स्वीकार किया था तो कौन सा बताओगे दोस्तों, एसओआर सूत्र को बताओगे। तो दो एक्सपेरिमेंट को आज की क्लास में अपन ने क्लियर किया था दोस्तों। एक तो कॉलर के सिद्धांत का पर बात की थी और एक इसके ऊपर बात की थी सी एल हल के सिद्धांत पर। आशा करता हूं कि आपको ये दोनों सिद्धांत जो होंगे लगभग लगभग पूरे के पूरे समझ में आ गए होंगे। आज कुछ कारण से आपको रिकॉर्डेड क्लास मिली और क्लास भी थोड़ी कम थी, है ना, आधे पौने आधे घंटे या 35 मिनट की क्लास ही आपको मिल पा रही है। कल शनिवार रविवार का अवकाश रहेगा, सोमवार को 9 बजे फिर से आपकी क्लास रेगुलर आ जाएगी। pdf टाइम टू टाइम लेते रहिए, प्रश्नों की प्रैक्टिस करते रहिए। मैं टॉपिक वाइज आपको पढ़ा रहा हूं, कोई घबराने की जरूरत नहीं। मेरे से कंसेप्ट क्लियर करिए और किसी भी किताब में से जाकर के प्रश्न करिए, आपके 100% प्रश्नों के आंसर सही आने शुरू हो जाएंगे। क्योंकि सर्वाधिक जो जोर दे रहा हूं मैं केवल कंसेप्ट क्लियर कराने पर, फैक्ट के ऊपर जोर नहीं दे रहा हूं, क्योंकि फैक्ट के प्रश्न कम और प्रैक्टिकल प्रश्न जो होते हैं, अप्लाइड प्रश्न जो होते हैं वो आजकल ज्यादा आते हैं। तो अप्लाइड प्रश्नों के आंसर के लिए कंसेप्ट का क्लियर होना क्या होना चाहिए दोस्तों, जरूर होना चाहिए। तो बिल्कुल आप पढ़ते रहिए। सोमवार को फिर मिलेंगे रात को 9 बजे। तब तक के लिए रविवार आप भी आनंद से मनाइए, है ना। एक दिन की छुट्टी रखनी भी जरूरी होती है, आप भी रखिए, है ना। उद्दीपक परिवर्तन करना जरूरी होता है। एक जैसा अगर आप चलते रहोगे तो आपका दिमाग भी काम नहीं करेगा। तो समय समय पर उद्दीपक परिवर्तन जरूरी है। अगर आप रोज 10 घंटे पढ़ रहे हो तो हफ्ते में एक ब्रेक ले लिया करो, फिर सोमवार से करो, उत्तेजनाएं अधिक होगी, है ना। आपके पढ़ने की गति अपने आप क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो कल अपन रविवार का ब्रेक रखेंगे, सोमवार को पुनः रात को 9 बजे मिलेंगे। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। हमारी शुभकामनाएं आपको साथ में। जय हिंद, शुभ रात्रि, राधे राधे।